श्रिकाल सारे नूँ गिल्समेंट और इलर्निंग प्रेटफॉर्म ते तो आड़ा सब दा स्वागत है गिल्समेंट और पंजाब दा सब तो बेस्ट ओनलाइन स्टडी चैनल है जिसनल जोड़के तुसी अपने एक्जामस दिक कार बैठ के रप्रेशन कर सकते हो इस देले तुसी साड़े चैनल नूँ सस्क्राइब करके डेली लाइब क्लासिज जोइन करके अपने किसे भी एक्जाम दी त्यारी कार बैठ के वदियाट अंगनल कर सकते हो इस देले तुसी जेकर साड़े चैनल ते फर्स टाइम आये हो तो सब तो पहला चैनल नो सस्क्राइब जरूर कर लो और नाली जो बेल आइकन जानी केंटी दा बटन है उसनो जरूर प्रेस कर दो तांके इससे नाल अन वाली हर वीडियो दी नोटिफकेशन चाहे हो किसे स्टडी दे रिगार्डिंग हो वे साहे जॉरी हैरी हूं मिस ना हुए तुसी सब ये धी सर्फाल करेंगेशन ना तू सर्करर सकते इंटी ना हो गुप दे लिंक भी मिल जानेगे उत्यों तुसी साथी एप भी डाउनलोड कर सकते हो जिस तुम जाइन करके तुसी वाध तो बाद इंफ्रमेशन जड़ी ओ ले सकते हो वीडियो जो भी तुसी लेक्चर देख देऊ वीडियो देख देऊ उसनों बाद तो बाद शेर जरू प्रेपरेशन कर रहा है तांगे उन्हों तक भी इंपॉर्टेंट इंफर्मिशन है जड़ी वह पहुंच सके तो भी इस दा लाब ले सकने किसे भी तरह ना तुसी कोई कोर्स जो आइन करना चाहने हो जो अपकमिंग एक्जाम आ रहे है उस्ते रिलेटीर तो उस्ते लेई त साथी वेबसाइट है www.gilsmentors.com ते जा सकते हो तो अपनी जुरूरत देशाबनाल जो भी कोर्स तुसी लाना चाहने हो जा कोई टेस्ट सीरीज लाना चाहने हो तो अनु सारी इस दे रहे गांकारिया हो मिल जुगी तो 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 जाके ले सकते हो गूगल प्ले ते जाके भी तुसी साथी एप डाउनलोड कर सकते हो तो तुसी सर्च दे ऑप्शन मेंच गिल्समेंट और नाम लिखोंगे तो आनु साथी एप मिल जुगी इस ता एप दा जेड़ा लिंक है वो इस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन दे वेच भी तो आनु मिल जोगा उत्थो भी तुस सिरीज अवेलेबला सब इनफर्मेशन ना जैड़ी तुआ नू वो साथी एप तों भी मिल जोगी तुसी होते चाहे कोई भी कोर्स भी जॉइन कर सकते हो टेस्ट सीरीज जॉइन कर सकते हो इस करके इना चीजां दर त्यान रखो ते एदा अन्रोल करके तुसी अपने एक् अप्रेशन कर सकते हो एक्जाम चाहे तुसी कोई भी देना चाहने हो जा कोई पंजाब दा एक्जाम देना चाहने हो चाहे कोई सेंटर लेवल दा एक्जाम तुसी देना चाहने हो हर किसे एक्जाम दी त्यारी है जड़ी हो तो आनू करवाई जारी है तो यह सी कुश कल आपां पंजाबी व्याकर्ण अपना जड़ा पंजाबी दी जिन्हों आपां ग्रामर कहा सकते हैं और स्टार्ट कीता सी जिस्ते वेच आपां कल व्याकर्ण बाड़े पड़े हार सी के व्याकर्ण की हुंदा है उसने महत्ता की है उसनों किसने लिखिया पहली बार जा उस उस दे नाल सिर्फ जो पंजाबी व्याकरन है उस दे नाल जिनने भी बंदे रिलेटीड कुस्चन है वो सारे अपमा वाल नाइनर दी फॉर्म दे विच चाज करन जा रहे हैं जो के तो आड़े पंजाब दे किसे भी एक्साम दे विच जित्थे भी पंजाबी दी ग्रामर त क्लास सेकिंड जिस दे वेचा पाज जिड़े खुश्चन है व्याकरन दे रिलेटीड वो करन जा रहे हैं तो स्टाट कर दे हैं सबतों पहला अपना आज दा कुस्चन है जी क्वोश्चन नमबर एक व्याकरन निजमा विच बज के पाशा केड़ा रूपता अर्ण कर दी ह जदो कोई पाशा जडिया जदो उसनु व्याग कर दे नुद निम बनाए गया हो न दे विच्छर रखा जानदा है तो ओकीडा रूपता अर्ण कर लें दिया वो कर लें दिया साहितिक जां टेकसाली रूप साहितिक जां टेकसाली रूप ओंदा जदो अपने नावलकार जदो किसे चीज नू लिख देया है तो जड़ी पाशा साहितिक पाशा बन दिया क्योंकि वो देविच कुछ जड़े रूल्स रेगुलेशन बनाए गया व्याक्तान टेकसाली तो आनू जदो एकसाम देविच तुसी बैठोंगे हो सकता तो आनू एना दोना देविच्चो एक ओप्शन दितता होवे इसकर के जिड़े वी एक तो ज़्यादा ऑप्शन होंदे है एक तो ज़्यादा नेम होंदे है जिसने विच जान जा कॉमा पाके लिखे होंदे होना नू थोड़ा जया त्यानल देख लागरो क्योंकि कई परी आपा एक नाम पढ़के छाड़ देने और उते एक्जाम दे गया है ता व्याकरशननू चार पागामयच बंढ़ आगया है आपकर खित छोड़ देर इसी अर्थ अक्खरबोद comfy तुनी मद और वर्न बोदन जिस्ता के एक नाम है खीक है, सिकिंड सी शब्द बोध, थर्ड सी अपने कोले अर्थ बोध और फोर्थ वांद सी अपने कोले वाक बोध ता ए चेड़े चार ए व्याकरन दे मुख पाग है अग्या आगया प्रशन नमबर तिन पंजाबी दे पहले व्याकरन दा करता कौन है ता पंजाबी दे पहले व्याकरन दा करता कौन मन्या जाना है William Carey अग्या चाल दे प्रशन नमबर छार जिस विध्या राई पाशा दे नीमा दी पड़ चोले व्याक्रया किती जाना है उसनू की कहने हैं तो उसनू आप हैं व्याकरन कहने है अग्या प्रशन नमबर पांच व्याकरन दे किस पाग वेच सानू अखरा जान वर्ना बारे जानकारी मिल दी है ता ओ है वर्न बोध तुनी बोध जा अखर बोध और इना तिन्ना दे विचो वर्न बोध तुनी बोध जा अखर बोध एक ही चीज है एक्साम दे लिशे बश्चाँ सारे 1 होगा उसे बश्चाँ सारे लिखने लिखेडी है नम है उन्हानों थोड़ा जए देख लिया करो अग्या ची प्रशन नंबर छे बिलियम कैरी द्वारा लिख्या पंजाबी व्याकर्ण कदों परकाशित किता ग्या सी ता अपा काल पड़े ची के कदों परकाशित किता ग्या सी ता ओ किता ग्या सी जी 1812 इश्वी दे वेच जड़ा उन्हाने लिख्या सीगा उसनु परकाशित किता गया सी ठारांसो बारां इश्वीदे वेच अग्ये चाल देयां प्रशन नंबर साथ पंजाबी पाशा दा व्याकर्ण धी रचना किसने किती सी पंजाबी पाशा दा व्याकर्ण दी रचना किस ने किती सी ता ओ किती सी दुनी चांदने किती सी अग्गे आगाजी प्रशन नंबर आठ पाशा वेच आए शब्द स्मूहा दे अंतर नू स्पस्ट करन लेई सान नू किस दा ज्यान जुरूरी है जदो आपा कोई पाशा लिख दे जा बोल दे उस दे वेचे जड़े शब्दा दे स्मूहा दे अंतर जड़ा स्पस्ट कर दे तो उस दे लिए आपनू किस चीज दा ज्यान होना जुरूरी है तो उस दे लिए आपनों व्याकर्ण दा ग्यान होना जुरूरी है क्योंकि व्याकर्ण दे विच्छी आपनों पता लगदा है कि शब्द दे जड़े अर्थ है जो आपा अर्थबोद कर दे है तो उस दे विच्छ आपा शब्द दे अर्थ दे पक्तो व्याक्या कर दे है तो व्याकर्ण दी जड़ी सब तो छोटी काई है जी ओ है तुनी ठीक है जी अग्गे चाल देयां प्रशन नंबर दास पाशा दी शुद्धता ते सुन्दरता लई यो नियुम बनाए गए हन उना नू की क्या जन्दा है तो उना नू अपना व्याकर्ण बोल देयां इस सारे को व्याकर्ण दे उपर रिलेटेड है तो गोस्टन किसे भी तरह मैं कोशिच कीती है कि जिन्ने वाद तो वाद कोश्टन मैं दे सक्थी इस टॉपिक दे ऊत्तर उत्पर मैं उन्ने ही बनाया ताकि किसे भी तरह कोश्टन मोल्ड करके दिता जान्दा इक्जाम देवेच ता तुसी confused ना हो वो क्योंकि एक ही topic है अपने को ले छोटा जा व्याकर्ण और वो सारे question उससे आलेद वाले ही मितलब वो उससे related ही है इस करके बहुत सारे question दा answer व्याकर्ण होगा बट वो question है जड़े ओचेंज होगे के कोई question किस तरीके नर्ण पुछयागै कोई किस तरीके नर्ण पुछयागै अगए चाल देआ प्रेशन नमबर 11 वर्ण बोध जां अक्र बोध नूँ qualcosa तब्र किस नानाल जाने है अग्यागा प्रेशन नमबर 12 व्याकरन दा दूज्जा ना की है तो व्याकरन दा दूज्जा ना है शब्द उन्शाषन क्योंकि जड़ा अपनू व्याकर्न दे वेच आपनू शब्दां दे उन्शाषण दा पता लगदा है के केड़े शब्दनू अपन ज़े वाक मीनिंगफुल बनाना अर्थ वाला वाक बनाना जिस दा अर्थ स्पाष्ट होवे तो उस दे वेच आपनू व्याकर्ण दे वेच ही रह के उत शब्दान दे जड़ा उन्शाषन रखना पेंदा है मतलब के ये देखना पेंदा है के वाकर्ण दे वेच केड़ा शब्द कित्थे ओना चाहिदा है अग्यागाजी प्रशन नमबर 13 व्याकरन दे किस पाग वेच वाक रचना दे नीमा दी गल कीती जान्दी है जो तो वाक रचना अपका करदे हैं जो वाक बटांदरा करदे हैं जो वाक कांदरा जिडां केक वाक नउ अपका तबदील करदे हैं व्याक वाक अग्याजी प्रशन नमबर 14 आफाधिनक किसे पाशानू है। अग्यागया प्रशन नंबर पंद्राँ, पंजाबी वेच शब्दाउ अध्या नूग की आ जानदा है। उस नूग क्या जानदा है। शब्द-बोद। आँ पनजाबी दे वेच शीज़ दे थू आपा शब्दां दा अध्यान कर देया हैं के शब्द की है उसधे अर्थ की अन ठीक है जास केडा सर भर थीक आप अगली जैट सुश्क्री आगली इसमिल अध्यान कर देया हैं तल औससी टीक न्यक्त करने आघ अग्गे चल देयां प्रशन नंबर 16 किसे दूजी पाशा नो सिखन लेई सब तो पहला किस चीज दी समझ होना लाजमी मन्या गया है तो यह जी व्याकर्ण जदो आपकोई भी दूसरी पाशा सिखनी आए उस देले सब पहला जड़ी चीज आपनु सखाई जानना जानी कि उस पाशा दा पाशा दी ग्रामर्स खाई जान दी आए स्पोझ करो तुसी एंग्लिष ही चाहि इंग्लिष दूसी बोलनी शिखनी चाने हो स्पीकिंग सिखनी चाने हो चाहि लिखनी जदो आपनों सखाई जानदि या तो ओधी स्टार्टिंग इतं जान दिया ए बीसी तो ठीक है और उस दो बाद जड़िया उस दी ग्रामर्स सब तो पहला टेंजिस सखाए ज़ासμεने जो के इंगलीष दि बेसिक ग्रामर टको जथव आपमा इंगलीष सिंगनी चाहिए आपर त्पीकिंग ही क्यों चक्छिन होगे आपणनों ड्रेक्ट बुलना नहीं सखाया जान पहला आपनों ऊस दिольш hij पैसान करवा चाहिए कोई भी आपा नैशनल लेंग्योज अपनी सिखनी है ते उस देली सबतों पहला आपानु जड़ी ग्रामर है जानी व्याकर्ण है उस दी समझ होना जुरूरी है ताही आपा उस पाशानु सही तरीके नाल बोल लेखते सिख सक देया अगे आगया प्रशन नंबर स्त व्याकर्ण दे नियम कित्थों ले जान दे हैं तो जड़े व्याकर्ण दे नियम है उसे पाशा विच्चों ही ले जान दे हैं जिस पाशा दा व्याकर्ण होनदा है यह नहीं है क्योंकि व्याकर्ण दे जो नियम है उसनों आपा किसे दूसरी पाशा दे उपर नहीं लगा सकते एक पाशादा जड़ा व्याक्र नालो लग होन्द यह इस कारके जड़ी पाशादा व्याक्र बनाने आपजा होन्द और जड़े रूल और रैंकुलेशन हैं और उसे पाशादे विच्चों ले जानदे है कि तो बारों नहीं ले जान दे अग्या आगा प्रशय नमबर 18 पंजाबी वेच सब तो पहला व्याकान साहित किस ने लिख्या सी तो जो पंजाबी वेच सब तो पहला व्याकान साहित लिख्या कि अग्रा ओंग्त मुख फ्रांग क्य एक लिए मगंद जर्प हैं था यह इसथ महर्निय पाहिए क्टोन नूछ नांग्त मुख फिरये एक अर्प्राव लिए 2 गॉए कि वर्ण की हुन दा तुनी की हुँदी यह लगाखर की हुदी जो सब तो पहली बेसिक चीज आपनी कि जम्याप ऊड़ा लिखने पंजाबी देवेच तुनी की अखर है जहां एक वर्ण है तो उसनों कि मैं लिखना जा उस दी अवाज की यह तुनी की निकल दिया उसे न के लगा मातरा लग दिया किड़ा लगा अखर लग दाया कि मैं उना नू अग्ये जोड के शब्द बनुगा ये सारिया चीज़ा जडिया ये आपनू इस दे विच अखर बोध जा वर्न बोध दे विच पता लग दिया है इस करके इसनू व्याकरन दा मुख अंग मन्ने आ गया मतलब एतो ए बेस है एतो ही हरे एक चीज़ अग्ये जाके स्टार्ट होनी है इस करके इसनू मुख अंग मन्ने आ गया ठीक है जी अग्या आग्या प्रशन नंबर वी लाला बिहारी लाल द्वारा लिख्या व्याकर्ण साहित कनों परकाशित होया सी जो लाला बिहारी लाल जी ने व्याकर्न साहित लिख्या सी पंजाबी दा, ओ कनो परकाशित होया सी, ता ओ होया सी ठारां सो नत्तर इश्वी देवेच, ठारां सो नत्तर इश्वी देवेच, जड़ा पंजाबी व्याकर्न विल्यम कैरी ने लिख्या सी, ओ होया सी ठारां सो पारा इश्वी देवेच और जो लाला बिहारी लाल दे लिख्या सी व्याकर्न साहित ओ परकाशित होया सी ठारा सो नतर इश्वी देवेच ठीक है जी ता एसी आपने आज दे कुस्चन्स जो अपने टॉपिक दे नाल रिलेटिर सी व्याकर्न दे नाल अमीद कर दिया तो आनू आज दा सेशन पसांद आया होगा चे तो आनू सेशन पसांद आया है ता इसनू वाद तो वाद शेयर कर दो जिमेके पहले क्या है जित्ते भी तुसी किसे नाल जुड़े ह तो आनो पता है कि वो भी किसे एक्जाम दी त्यारी कर रहे हैं तो ओना तक कि जुरूर पचाओ ताके ओना नो भी जड़ी इंफर्मेशन आउना तक पहुंच सके ते ओना दी वी किते ना किते जिन्नी भी है वो हल्प हो सके इस देना तक कल मिलांगे नमी क्लास देवेच नम कर दो चैनल नो सस्क्राइब जूर कर लेना और ना आली जो बेल आइकन है उसनु प्रेस करना ना पुलना तन्वाद